गुना संसदीय क्षेत्र की तीन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है। बीते कुछ दिनों से यहाँ हुए लगे बड़े कार्यक्रमों में यहाँ के सांसद डॉक्टर केपी यादव लगातार नदारत रहे। इसके बाद तमाम सारी चर्चाएँ होने लगी थी। कांग्रेस भी इसको मुद्दा बनाने लगी थी। इसी दौरान आज डॉक्टर केपी यादव ने अशोकनगर विधानसभा सीट के उम्मीदवार जजपाल सिंह जज्जी के चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया और तमाम सारी चर्चाओं पर विराम लगाने की कोशिश की। साथ ही एक संदेश देने की कोशिश की है कि भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से एकजुट है। उल्लेखनीय है कि राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया को हराकर सुर्खियों में आए सांसद केपी यादव और सिंधिया के बीच तल्खियाँ लगातार रही हैं। कई बार ऐसे मौके रहे थे जब एक दूसरे से मिलने से कतराते रहे थे या मंचों से भी तल्ख टिप्पणियाँ एक दूसरे को लेकर हुई थी। जब ज्योतिरादित्य सिंधिया मध्य प्रदेश की सरकार को बदलकर बीजेपी में शामिल हुए थे, तब भी केपी यादव मौन रहे थे या उनकी तरफ़ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई थी। साथ ही इसी दौर लगातार हुए कार्यक्रमों में उनकी अनुपस्थिति एवं उनके भाइयों की कांग्रेस के नेताओं से नजदीकियों के कारण लगातार ये चर्चा चल रही थी कि वो नाराज़ हैं और पार्टी तथा सिंधिया के साथ आए लोगों से बातचीत करने में या उनके कार्यक्रमों में जाने से कतरा रहे हैं। इस चीज़ को कांग्रेस मुद्दा न बना ले और बीजेपी को इससे कहीं नाराज़ न हो, नाराजी जनता की न झेलना पड़े, इसी को लेकर पार्टी ने यह प्रयास किया है कि एकजुटता का संदेश देने की कोशिश की जाए। बीते कुछ दिनों से सांसद अपने क्षेत्र में सक्रिय हुए हैं। कुछ दिन पहले मुंगावली में भी कार्यकर्ताओं की बैठक ली है और आज अशोकनगर में भी उन्होंने कार्यालय का उद्घाटन कर दिया है। ऐसे में ये तस्वीरें सुखद हैं कि जो व्यक्ति लगातार संपर्क से बाहर रहा था या बीजेपी के तमाम उन नेताओं से जो अभी कांग्रेस से आए हैं, उनके निशाने पर रहे था, अब उनके लिए वह प्रचार करने के लिए उतारू हो गया है, उनके कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए आ गया है। आज मीडिया से मुखातिब हुए डॉक्टर के पी यादव ने कहा कि व्यक्तिगत तौर पर हुए बयानबाजी को अब वह सही नहीं मानते। उनका कहना है कि सिंधिया और वह एक ही पार्टी में है और यह पार्टी अनुशासन की पार्टी है जिसमें दोनों एक साथ काम करना चाहते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि वह पूर्व में सिंधिया को लेकर कह भी चुके थे कि कांग्रेस उनके लिए सही जगह नहीं है, बीजेपी उनके लिए सही जगह है। साथ ही उन्होंने कई दूसरी।